चलिए बनाते हैं कुछ क्रिस्पी करारा कुरकुरा सा नाश्ता और इसे बड़े तो बिल्कुल ना समझना, बहुत ही टेस्टी मज़ेदार बनकर तैयार होता है। तो हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई रखी है, इसमें डाला एक चम्मच के करीब घी। आप चाहें तो इसे कोई भी तेल में भी बना सकते हैं, बहुत अच्छा बनेगा। जब घी गर्म हो जाए तब इसमें डालेंगे एक चम्मच ज़ीरा। ज़ीरा जब अच्छे से चटक जाए तब इसमें अदरक और हरी मिर्च डाल देंगे। तीखा आप अपने बच्चों के हिसाब से डाल सकते हैं, जैसा आपके बच्चे घर में खाते हों। अब इन तीनों चीज़ों को बढ़िया से भूनेंगे ताकि हरी मिर्च और अदरक का जो कच्चापन है वो निकल जाए और इसमें बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आ जाए। इन सब चीज़ों को भूनने के टाइम गैस की फ्लेम को लो रखिएगा ताकि ये कोई भी चीज़ें जले नहीं। अब इसमें डाल देंगे हम दो कद्दूकस किए हुए कच्चे आलू। इनको हमने छील कर आलू अच्छे से कद्दूकस कर लिया है और इन्हें दो पानी से धो लिया है ताकि आलू का जो स्टार्च है वो निकल जाए। अब हमें आलू को अच्छे से भूनना है इन मसालों के साथ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आलू जल्दी गल जाए इसलिए इसमें डाल देंगे नमक। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। थोड़ा सा डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर, तीखा अपने हिसाब से ले सकते हैं। साथ में डालेंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच के करीब यूज़ किया है। अब इसमें डाल देंगे हम हरा धनिया और इन सभी चीज़ों को बढ़िया से मिलाते हुए हम आलू को पका लेंगे। आलू थोड़ा सा पकाएंगे ताकि आलू थोड़ा सा गल जाए, इससे ये नाश्ता और भी अच्छा बनकर तैयार होगा। इस तरीके से पकाएंगे और आलू हल्के से गलने लगे हैं तो आलू थोड़े से पक जाएं, लगभग आधा आलू पक जाए इतना हमें आलू को कुक कर लेना है। और ये देखिए बढ़िया से चलाते हुए आलू को हमने अच्छे से कुक कर लिया है। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच के करीब सफ़ेद तिल, बहुत अच्छे लगते हैं खाने में और दिखने में भी खूबसूरत लगते हैं। तो तिल को डालकर इन्हें अच्छे से हम चलाते हुए पकाएंगे ताकि तिल भी साथ में अच्छे से चटक जाएं। और इस तरीके से पकाएंगे तो आलू अच्छे से पक जाएंगे। आलू बढ़िया से पक गए हैं और इन सारी चीज़ों की खुशबू भी बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है। अब डाल देंगे इसमें एक कप के जितना पानी और पानी डालकर इन्हें हमें अच्छे से मिला देना है क्योंकि आलू में भी पानी काफ़ी सारा है। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे और इसमें उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। इसमें अच्छे से उबाल आ गया है, तब इसमें डालेंगे आधा कप सूजी, क्योंकि एक कप पानी का यूज़ किया है तो इसमें आधा कप सूजी डालेंगे। और इन सभी चीज़ों को लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकाते हुए इसे कुक करेंगे। अच्छे से पकाएंगे और गैस की फ्लेम को लो रखिएगा। अगर आपने हाई कर दी तो ना ये सूजी अच्छे से पानी सोख नहीं पाएगी और गांठें गुठलियाँ बन जाएंगी। इसलिए लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें सूजी को अच्छे से पकाना है। सूजी को इतना पकाना है कि सूजी में कोई भी लम्स ना हो और ये अच्छे से पैन या कढ़ाई को छोड़ने लगे। सूजी हमारी अच्छे से पक गई है, बस गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे।
और इस सूजी को निकालेंगे एक प्लेट में। इसे प्लेट में निकाल कर इसे थोड़ा सा फैला देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। और ये नाश्ता ना बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत अच्छा लगता है। जो लोग कचौरी पकौड़ी खाने के शौकीन हैं, उन लोगों को भी ये नाश्ता बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा। तो इस तरीके से हाथों में थोड़ा सा तेल लगाते हुए जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए, तब इसको इस तरीके से समेट कर इसका डो जैसा बना लेंगे। इससे नाश्ता हमारा बहुत ही बढ़िया एकदम चिकना बनकर तैयार होगा। और इस नाश्ते को ना हल्का सा ये डो गुनगुना ही रहना चाहिए, तभी बना लेना तो ये एकदम परफेक्ट बनकर तैयार होगा। अब हमने इसका थोड़ा सा पोर्शन हाथ में लिया, इस तरीके से हाथों में हमने तेल को लगा लिया ताकि ये नाश्ता एकदम चिकना बने। और इस तरीके से जैसे कोई भी शेप आप दे सकते हैं कटलेट जैसे, लेकिन आज मैं इनको बड़े की शेप दे रही हूँ और इसी तरीके से हमने पूरा नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। तो दिखने में लुक वाइज काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है और खाने में तो इसका कोई जवाब ही नहीं, इतना ज़्यादा अच्छा बनकर तैयार होगा। अब हमने यहाँ पे कढ़ाई में तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। तेल बढ़िया गर्म होना चाहिए और इन्हें हम जितने पीस इस कढ़ाई में आ जाएँगे पाँच से छः, उतने पीस डालकर इन्हें हम फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। तो एक तरफ से जब ये अच्छे से फ्राई हो जाए तो इनको उलट पलट करते हुए दोनों तरफ से इन्हें क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। इनको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा, बहुत ही क्रिस्पी और करारे बनकर तैयार होंगे। ये बड़े से भी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। एक बार आप इस तरीके से बनाकर देखिएगा, आपके भी ये रेसिपी फेवरेट हो जाएगी। बहुत ही टेस्टी बनते हैं, बनाने में भी बहुत ही सिंपल है, आसान है, पर खाने में बहुत ही लाजवाब लगते हैं। एक बार इस तरीके से बनाकर देखिए, ये नाश्ता सभी को बहुत पसंद आएगा। और ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो बस इनको निकाल लेंगे और इन्हें आप बच्चों के टिफ़िन में भी वीकेंड में दे सकते हैं, या फिर बच्चों का कुछ स्नैक खाने का मन हो या छोटी मोटी कोई भी किटी पार्टी हो उसमें भी आप इनको बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी करारे बनकर तैयार होते हैं और इनको सर्व करिएगा अपनी मनपसंद चटनी और सॉस या फिर चाय के साथ। अगर आपको भी ये थोड़ी सी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर से।